हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपको हमारे चैनल में। आज हम बनाएंगे rajma ki sabji यानी rajma curry, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और हेल्दी भी होती है। तो चलिए बनाते हैं rajma ki sabji. बहुत ही आसान तरीके से हम बनाना बताएंगे और बहुत ही टेस्टी लगती है ये खाना में। तो चलिए बनाते हैं rajma ki sabji. तो सब्ज़ी बनाने के लिए हम ले लिए हैं, तो देखिए यहाँ पे हम ले लिए हैं rajma. Rajma को हम रात भर पानी में भिगो के रखे थे। अगर आपको जल्दी से बनाना है तो यहाँ पे आप अगर rajma आप भिगो के नहीं रखे हैं और खाने के मन कर गया तो आप दो घंटा के लिए उसको गर्म पानी में भिगो के रख दीजिए। Rajma अच्छे से फूल जाएगी, तब इसके सब्ज़ी आप बना सकते हैं। तो देखिए rajma अच्छे से फूल गई है और इसमें से हम पानी भी निकाल दिए हैं। अब लेते हैं एक प्रेशर कुकर और कुकर में डाल देते हैं हम rajma को। तो अब rajma को हम इसमें डाल दिए हैं और डाल देंगे इसमें दो टमाटर और एक प्याज। तो प्याज को छिलका हम हटा दिए हैं। अब इसमें हम डाल देंगे पानी। तो यहाँ पे देखिए हम पानी डाल दिए हैं। पानी हम इतना डालेंगे जिससे rajma अच्छे से पानी में डूब जाए और थोड़ी सी ऊपर रहे rajma से ऊपर पानी। तो हम कुकर को ढक्कन लगा दिए हैं। अब ढक के हम कर देते हैं गैस को ऑन और हम rajma को मीडियम फ्लेम पे तीन सीटी आने तक पका लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, तीन सीटी यहाँ पे लग गई है। हम तीनों सीटी नहीं दिखाए हैं। तो यहाँ पे हम तीन सीटी लगा लिए हैं rajma में। अब कुकर को हम ठंडा होने देते हैं। तो जब कुकर ठंडा हो जाएगी तब हम गैस कुकर को खोलेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कुकर ठंडा हो गया है। अब कुकर को हम ढक्कन हटा लेते हैं। तो यहाँ पे अब देख लीजिए अच्छे से पक गई है। अब इसमें हमसे हम निकाल लेंगे पहले प्याज और टमाटर जो हम डाले हैं पहले निकाल लेते हैं। उसके बाद हम rajma को चेक कर लेंगे कि अच्छे से पकी है या नहीं पकी है। तो चलिए अब rajma को हम चेक कर लेते हैं। तो देखते हैं तो rajma अच्छे से पकी है। देखिए कितने अच्छे से rajma घुल गई है और अच्छे से rajma पक गई है। अब rajma को हम साइड में रख देते हैं और ले लेते हैं एक मिक्सी जार और मिक्सी जार में हम डाल देंगे यहाँ पे जो टमाटर और प्याज जो हम पकाए थे वो हम डाल देंगे। और इसमें हम अब डाल देंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा और थोड़ी सी लहसुन की कली हम डाल दिए हैं और डाल देंगे यहाँ पे हरी मिर्च। तो देखिए यहाँ पे हम तीन हरी मिर्च डाले हैं। हरी मिर्च डाल के इसका हम पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हम पेस्ट बना लिए हैं सभी को। अब ले लेते हैं एक कढ़ाई। कढ़ाई को कर लेते हैं गरम। कढ़ाई गरम हो गई है। अब इसमें हम डाल देंगे सरसों तेल। तो यहाँ पे हम दो बड़े चम्मच के करीब सरसों तेल डालेंगे।
तो तेल हम डाल दिए हैं, अब तेल को कर लेते हैं गरम। तो देखिए फ्रेंड्स, तेल गरम हो गई है। इसमें डाल दिए हैं एक छोटी चम्मच जीरा और तीन यहाँ पे तेज़पत्ता भी हम डाल दिए हैं। अब इसमें डाल देंगे दालचीनी का टुकड़ा। तो यहाँ पे हम दो दालचीनी का टुकड़ा लिए हैं। अब इसको हल्का सा हम भूनने देंगे, तब इसमें हम डाल देंगे मसाले जो हम पहले पेस्ट बना के रखे हैं प्याज और टमाटर का। तो देखिए भून गई है। अब इसमें हम मसाले डाल देते हैं। तो मसाले डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको दो मिनट तक हम भूनेंगे। तो देखिए जितना मसाला बचा है वो भी हम डाल देंगे। तो अब इसको हम दो मिनट तक भून लेंगे। फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही हम यहाँ पे भूनेंगे मसाले को। तो दो मिनट तक मसाले को भूनेंगे, तब इसमें हम डालेंगे मसाला पाउडर। दो मिनट हो गई है, अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम डालेंगे खड़े मसाले। तो खड़ा मसाले में हम डाल देते हैं पहले आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और डाल देंगे यहाँ पे एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर। तो मसाला डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप तीखा कम खाते हैं तो यहाँ पे लाल मिर्च का कम इस्तेमाल करें। और इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच के करीब पानी। पानी डाल के अब मसाला को हम भुनेंगे। अगर हम पानी नहीं डालेंगे तो मसाला जल जाएगी और अच्छे से मसाला भुनेगी नहीं, इसलिए हम पानी डाल दिए हैं। तो तीखा आपको कितना पसंद है उस अनुसार आप यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं। तो अब इसको हम भुनेंगे मीडियम फ्लेम पे। तो इस तरीके से मिलाते हुए मीडियम फ्लेम पे हम भून लेंगे मसाला को तेल छोड़ने तक। बीच बीच में हम मसाला को मिलाते रहेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मसाला अच्छे से भुन गई है और तेल भी छोड़ दी है। अब मसाला को हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। तो देखिए कितनी अच्छी से मसाला भुनी है। तो मसाला को भूनना ज़रूरी होता है, इससे काफ़ी टेस्ट अच्छा आता है सब्ज़ी में। तो इसको पहले हम मिला लेंगे अच्छे से। अब इसमें हम डाल देंगे राजमा। तो राजमा को यहाँ से हम पानी में से निकाल लिए हैं। तो राजमा हम डाल दिए हैं सब्ज़ी में। अब राजमा को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इसी तरीके से मिक्स करते हुए राजमा को हम दो मिनट तक पकाएंगे मसाला के साथ। तब इसमें हम डालेंगे नमक। तो यहाँ पे दो मिनट हो चुकी है। अब इसमें हम डाल देते हैं नमक। यहाँ पे हम लिए हैं आधे छोटे चम्मच नमक या स्वाद अनुसार नमक डालें। नमक हम डाल दिए हैं। नमक डाल के इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। देखिए इसको अच्छे से हम मिक्स कर लिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो आपको यहाँ पे जितना ग्रेवी चाहिए आप उस अनुसार पानी डालें। तो यहाँ पे हम एक गिलास के करीब इसमें हम पानी डाल दिए हैं। पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसको हम ढक देंगे। ढक के हम पकाएंगे दो मिनट तक। फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे ढक के हम दो मिनट तक पकाएंगे सब्जी को।
तो दो मिनट हो गई है, अब सब्ज़ी को हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए सब्ज़ी अच्छे से पक गई है। पहले से ही राजमा को हम पकाए थे, लेकिन मसाला के साथ हम दो मिनट तक पका लिए हैं अच्छे से। तो यहाँ पे सब्ज़ी बनके हो गई है तैयार। तो आप आप इससे ज़्यादा गाढ़ी रखना चाहते हैं तो थोड़ी देर मिनट तक और पका लें तो गाढ़ी हो जाएगी। अब इसमें हम डाल दिए हैं थोड़ी सी कस्तूरी मेथी। मेथी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो राजमा की सब्ज़ी बन के हो गई है तैयार। तो अब सब्ज़ी को हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। सब्ज़ी को हम सर्व करने के लिए एक बाउल में पहले ट्रांसफ़र कर लेंगे। तब सब्ज़ी के ऊपर से थोड़ी सी गार्निश करेंगे। तो देखिए हम सब्ज़ी को निकाल लिए हैं और ऊपर से थोड़ी सी गार्निश कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम लच्छा के हिसाब से काटे हैं, यहाँ पे अदरक और हरी मिर्च भी काटे हैं पतले पतले स्लाइस में। तो यहाँ पे हरी मिर्च से भी हम गार्निश कर लिए हैं। आप यहाँ पे थोड़ी सी धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं ऊपर से गार्निश करने के लिए, या सब्ज़ी में भी डाल सकते हैं धनिया पत्ती। तो देखिए राजमा की सब्ज़ी बन के हो गया है तैयार। आप भी इस तरीके से बनाइए राजमा की सब्ज़ी, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। अगर हमारी रेसिपी पसंद आए हैं तो हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.